Welcome our YouTube channel Gs with ashu. Bihar प्रधान शिक्षक के लिए करंट अफेयर का टॉप थर्टी प्रश्नों को देखने वाले हैं इस वीडियो में। इसमें सारे के सारे प्रश्न बहुत ही सिलेक्टेड दिए गए हैं, जो आपके एग्जाम में डायरेक्ट आने की पूरी संभावना है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक और किसी भी एक ग्रुप में शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं और आप लोग भी सोचिएगा अपना आंसर क्या हो सकता है। पहला प्रश्न है, उत्तर भारत का पहला डाटा सेंटर किस राज्य में स्थापित किया गया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि भारत का पहला है। उत्तर भारत का पहला डाटा सेंटर स्थापित किया गया है उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का पहला एक्वा पार्क किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भारत का पहला एक्वा पार्क स्थापित किया जाएगा अरुणाचल प्रदेश में, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है गुजरात राज्य में, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, हाल ही में रानीपुर को किस राज्य का चौथा और देश का तिरपनवां टाइगर रिजर्व बनाया गया है? तो दोस्तों वह राज्य है Uttar Pradesh, option number D. Uttar Pradesh राज्य का चौथा और देश का तिरपनवां टाइगर रिजर्व बनाया गया है रानीपुर को। अगला प्रश्न है, हाल ही में ऑपरेशन विजिलेंट स्टॉर्म अमेरिका और किस देश के बीच आयोजित एक रक्षा अभ्यास है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उत्तरी कोरिया। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार द्वारा स्कूलों, प्री यूनिवर्सिटी कॉलेज में रोजाना 10 मिनट का ध्यान अनिवार्य किया गया है? तो दोस्तों वह राज्य सरकार है कर्नाटक राज्य सरकार, ऑप्शन नंबर ए। कर्नाटक राज्य सरकार के द्वारा स्कूलों में प्री यूनिवर्सिटी कॉलेज में रोजाना 10 मिनट का ध्यान अनिवार्य किया गया है। अगला प्रश्न है, 5 नवंबर को निम्न में से किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। 5 नवंबर को मनाया जाता है विश्व सुनामी जागरूकता दिवस, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे फिक्की के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है?
फिक्की के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है शुभ्रकांत पांडा जी को, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, मिस्र में कॉप 27 में भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व कौन करेंगे? कौन करेंगे तो Bhupendra Yadav, option number A. अगला प्रश्न है, हाल ही में विश्व का सबसे बड़ा सफारी पार्क किस राज्य में बनेगा? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। विश्व का सबसे बड़ा सफारी पार्क बनेगा हरियाणा राज्य में, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, हाल ही में देश के अगले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देश के अगले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के रूप में नियुक्त किया गया है लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान जी को, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, हाल ही में संपन्न अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया है? हाल ही में संपन्न अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है अभिनेता अजय देवगन और सूर्या को। अगला प्रश्न देखते हैं, किस संस्थान ने education 4.0 India report launch की है? तो दोस्तों वह संस्थान का नाम है W E F, option number C. Education 4.0 India पहल के हिस्से के रूप में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने एक नई education 4.0 India report launch की है। यह रिपोर्ट इस बात पर विचार करती है कि कैसे डिजिटल और अन्य प्रौद्योगिकियां सीखने के अंतराल को दूर कर सकती है और शिक्षा को भी सभी के लिए सुलभ बना सकती है। अगला प्रश्न है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के पचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन होंगे? भारत के सर्वोच्च न्यायालय के पचासवें मुख्य न्यायाधीश होंगे justice D Y Chandrachud, option number A. अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश 2022 में 25वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव की मेजबानी करने के लिए तैयार है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पुडुचेरी। अगला प्रश्न देखते हैं, नीट 3.0 किस केंद्रीय मंत्रालय से जुड़ा एक मंच है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शिक्षा मंत्रालय से। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2022 में लेखा महानियंत्रक का पदभार किसने संभाला है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अक्टूबर 2022 में लेखा महानियंत्रक का पदभार संभाला है भारती दास ने, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, अक्टूबर 2022 में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है?
भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का नया अध्यक्ष चुना गया है रोजर बिन्नी को, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, देश में पहली बार एल्युमिनियम से निर्मित मालगाड़ी को हाल ही में कहां से कहां के लिए रवाना किया गया है? आंसर हो जाएगा option number A, Bhubaneswar station से बिलासपुर तक। अगला प्रश्न देखते हैं, एएफसी एशियाई कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। एएफसी एशियाई कप 2023 की मेजबानी करेगा कतर देश, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत को स्थान मिला है 131वां स्थान। अगला प्रश्न है, वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2022 में भारत को स्थान मिला है 12वां स्थान, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, केंद्र सरकार ने किस वर्ष तक भारत को खेल राष्ट्र में बदलने का लक्ष्य रखा है? तो दोस्तों, केंद्र सरकार ने 2047 तक भारत को खेल राष्ट्र में बदलने का लक्ष्य रखा है। अगला प्रश्न देखते हैं, एफआईएच महिला हॉकी विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? एफआईएच महिला हॉकी विश्व कप 2022 का खिताब जीता है नीदरलैंड ने। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार द्वारा किस वर्ष तक किसानों की आय दोगुनी करने का लक्ष्य रखा गया है? किसानों की आय दोगुनी करने का लक्ष्य रखा गया है 2024 तक। अगला प्रश्न है, भारत की पहली सैनिटरी नैपकिन मुक्त पंचायत कोबालंगी किस राज्य में स्थित है? भारत की पहली सैनिटरी नैपकिन मुक्त पंचायत कोबालंगी स्थित है केरल राज्य में, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन संयंत्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन संयंत्र स्थापित किया जाएगा मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में। अगला प्रश्न है, विश्व की पहली फिशिंग कैट जनगणना का आयोजन निम्नलिखित में से किस झील में किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
विश्व की पहली फिशिंग कैट जनगणना का आयोजन किया गया है उड़ीसा के चिल्का झील में, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, किस वर्ष तक हर घर में नल से स्वच्छ जल आपूर्ति का लक्ष्य रखा गया है? तो दोस्तों 2024 तक हर घर में नल से स्वच्छ जल आपूर्ति का लक्ष्य रखा गया है। अगला और अंतिम प्रश्न देखते हैं, पीएम श्री योजना जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया है, यह किस क्षेत्र से संबंधित है? और इसका कमेंट आप लोगों को बताना है। देखते हैं किन लोगों का सही होता है। Thank you.